लेखक कहता है कि अब जिस छोटी सी बगीची का नाम बाएँ का कुआँ पड़ गया है, वहाँ पहले एक बापी थी। बापी का अर्थ होता है छोटा सा तालाब। अब जिस छोटी सी बगीची का नाम बाएँ का कुआँ पड़ा है, वहाँ पर पहले एक छोटा सा तालाब हुआ करता था। अब वहाँ मृत्यु के बाद कर्मकांड होता है। अब उस स्थान पर मृत्यु के बाद किए जाने वाला कर्मकांड होता है और एक कोने में अखाड़ा है। उस बाएँ के कुएँ के एक कोने पर अखाड़ा बना हुआ है, जहाँ पर नगर के कुछ लोग कसरत, कुश्ती किया करते हैं। वहाँ चलने का निमंत्रण सहसा पिताजी ने दिया तो वे ऐसे चौंके सोच में पड़े कि अपनी भूल गए। लेखक कहता है कि जैसे ही हमारे पिताजी ने उन्हें वहाँ पर चलने का निमंत्रण दिया था, वैसे ही वे ऐसे चौंक गए और सोच में पड़ गए कि जो कहने आए थे वो सब मानो भूल गए हों। अचकचकार बोले, वह आश्चर्यचकित होकर के बोले, क्या है बाएँ के कुएँ पर? अखाड़ा है, पिताजी ने बहुत ही सादगी से कहा। लेखक कहता है कि पिताजी ने बहुत ही विनम्रता के साथ उत्तर दिया कि वहाँ पर अखाड़ा बना हुआ है। तो फिर उन्होंने कहा तो फिर फिर क्या तुम्हारा जी इस समय लड़ने को कर रहा है और मैं हो गया हूँ बूढ़ा तो इब्राहिम मिल जाएगा या फिर तोता पहलवान, उनसे तुम्हारा जोड़ बनवा दूँगा, बस तुम्हारी तसल्ली हो जाएगी और मेरा पीछा भी छूट जाएगा। लेखक कहता है कि इस तरह से पिताजी ने कहा कि तुम्हारा इस समय जी हो रहा है लड़ने का और मैं इस समय बूढ़ा हो गया हूँ, मैं तुम्हारे लिए वहाँ पर पहलवानों के लिए मिलवा दूँगा। वहाँ पर तुम्हारे लिए इब्राहिम पहलवान मिल जाएँगे, तोता पहलवान मिल जाएँगे, जिनसे मैं तुम्हें लड़वा दूँगा और तुम्हें भी तसल्ली हो जाएगी और मेरा भी पीछा छूट जाएगा। इस तरह से पिताजी ने बहुत ही विनम्रता से कहा।